दोस्तों, इंडिया में ज़्यादातर लोग अपना gas cylinder का बुक ऑफलाइन करते हैं, या तो वो खुद ऑफिस में जाके करते हैं या फिर कॉल के माध्यम से उनको फ़ोन करके gas की बुकिंग करते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि online gas cylinder kaise book kare और वो भी पेटीएम की मदद से। दोस्तों, अगर आप लोग paytm Se Gas Cylinder book करते हो ऑनलाइन तो आपको कुछ कैशबैक पॉइंट और रिवॉर्ड भी मिलते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि paytm Se Gas Cylinder kaise book kare. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग अपना gas cylinder kaise book करते हो। तो अब जान लेते हैं कि सबसे पहले कि paytm Se Gas Cylinder kaise book करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने पेटीएम ऐप को ओपन कर लेना है और उसमें लॉगिन करना है। अगर आपने अपना केवाईसी कंप्लीट कर लिया है तो अब आप आसानी के साथ इसमें gas booking कर पाएंगे। अगर नहीं किया है तो आप जल्दी पेटीएम के साथ अपना केवाईसी पूरा कर लीजिए। उसके बाद पेटीएम ऐप को ओपन करेंगे और अपने वॉलेट में अगर आपके पास बैलेंस है तो चलेगा, वरना आप यहाँ पे रिचार्ज करके या फिर केवाईसी वगैरह अगर आपकी पूरी हो चुकी है तो आप पेटीएम वॉलेट में बैलेंस ऐड कर सकते हैं या फिर अपना बैंक अकाउंट भी इनकी यूपीआई के साथ लिंक करके यहाँ पे पेमेंट ले सकते हैं। तो अब बात करते हैं gas booking की। तो आपको पेटीएम के ऐप जब आप ओपन करेंगे तो उसमें रिचार्ज एंड बिल पेमेंट वाला एक सेक्शन मिलेगा। उसके अंदर आपको बुक gas cylinder नाम का एक ऑप्शन मिलेगा, जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा है। तो आपको इस बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने लिखा आएगा सिलेक्ट your gas provider, यानी कि आपका जो भी gas प्रोवाइडर है उनका नाम आपको यहाँ पे दिखा रहा है, जैसे कि भारत gas, एचपी gas और इंडियन gas. अगर इनमें से किसी का भी gas cylinder आप यूज करते हो तो उसके नाम के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही उसके नाम के ऊपर क्लिक कर दे है तो उसके बाद आपको यहाँ पे लिखा आ जाता है gas प्रोवाइडर में भारत gas. उसके बाद अगर आपका इंडियन gas है तो यहाँ पे इंडियन लिखा आएगा और अगर भारत gas है तो यहाँ पे भारत gas लिखा आएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना कंज्यूमर नंबर और अपनी एलपीजी आईडी देनी होती है। अगर आप लोगों का कंज्यूमर नंबर और एलपीजी आईडी नहीं पता है तो आप लोग अपना मोबाइल नंबर भी यहाँ पे दे सकते हो, लेकिन ध्यान रखें कि वही मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है जो आपने gas कनेक्शन जब लिया था तब जो डिटेल देने के साथ उस, उस समय आपने जो मोबाइल नंबर दिया था वही मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है। या फिर अगर आप कॉल करके gas की बुकिंग करते हो तो वो कॉल जिस नंबर पे रजिस्टर है वही नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप प्रोसीड के बटन पे ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपकी एजेंसी की सारी डिटेल आ जाएगी और यहाँ पे फ्रॉम में आप चेक भी कर सकते हो कि आप अपने पेटीएम वॉलेट से पे करना चाहते हो, यूपीआई ऐप से पे करना चाहते हो या डिलीवरी पे पे करना चाहते हो, तो उसे आप अपनी मर्जी के अनुसार चुन सकते हो। और यहाँ पर आपको बिल डिटेल्स में अगर आप क्लिक करोगे तो बिल डिटेल्स में आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपकी अमाउंट क्या है और ये आपको डिलीवर कहाँ और कब होगा। साथ ही इसमें आपकी एजेंसी का नाम भी लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद जो टोटल अमाउंट है उसको आपको पे करके क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पे पे क्लिक करोगे तो आपका अमाउंट हो जाएगा और आपका gas cylinder बुक हो जाएगा। उसके बाद आप उसे ट्रैक भी कर सकते हो कि सिलेंडर आपको कब तक मिलेगा।
अब बात करते हैं कैशबैक एंड ऑफर की। तो अगर आप पेटीएम से कुछ भी अपना gas cylinder वगैरह अगर लेते हो तो आपको कैशबैक और ऑफर्स मिलते हैं, जिससे आप रिवॉर्ड में चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे पेटीएम के मेनू बार में जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा कैशबैक एंड ऑफर्स का। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो जो भी रिवॉर्ड या फिर स्क्रैच कार्ड आपको मिले होंगे वो वहाँ पर दिखने लगेंगे। तो आपको उसे स्क्रैच करना है और जो भी आपको कैशबैक मिलेगा वो आपके अंदर ऐड हो जाएगा 48 आवर्स के अंदर। तो इतने टाइम के अंदर आपको वो रिवॉर्ड मिल जाएगा। तो अब तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि पेटीएम से online gas booking कैसे करते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।